अमेरिकी Congress ने राष्ट्रपति बराक ओबामा के 9/11 विधेयक पर लगाए गए वीटो को खारिज कर दिया है। राष्ट्रपति ओबामा के आठ वर्षों के शासनकाल में यह पहला मौका है जब उनके वीटो को संसद ने दरकिनार कर दिया है। ओबामा ने कहा है कि संसद के इस फैसले से एक खतरनाक मिसाल कायम हुई है। आपको बता दें कि ओबामा ने उस विधेयक पर वीटो किया था जिसके मुताबिक 11 सितंबर के हमलों के पीड़ित परिवारों को अधिकार मिला था कि वो सऊदी सरकार के खिलाफ मुकदमा दायर कर सकते हैं। ओबामा के वीटो को दरकिनार करने के पक्ष में संतानवे वोट पड़े, जबकि वीटो के पक्ष में केवल एक ही वोट पड़ा। ओबामा ने रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक सीनेट नेताओं को भेजे गए पत्र में कहा था कि कानून के रूप में जास्टा लागू करना अमेरिका के राष्ट्रीय हितों के लिए नुकसानदेह होगा। इस विधेयक के पारित होने के बाद इससे अमेरिकी सुरक्षा बलों और विदेशों में काम कर रहे अमेरिकी लोगों पर संभावित कानूनी कार्रवाई संभव हो जाएगी। डेमोक्रेटिक पार्टी के सांसद चक स्किमर ने कहा कि यह जरूरी है कि पीड़ितों के परिजनों को न्याय पाने की अनुमति मिल सके, भले ही इसकी वजह से राजनयिक परेशानियां होती हों। वाकई अमेरिकी संसद का यह फैसला ऐतिहासिक है। ओबामा ने अपने राष्ट्रपति कार्यकाल में अभी तक 12 बार वीटो का इस्तेमाल किया है, लेकिन यह पहला मौका है जब ओबामा को संसद से बड़ा झटका लगा है। देखते रहिए DB Live.